देश के तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की परेड के दौरान कई सारे ऐसे दृश्य देखने को मिले जो मन को मोह लेने के लिए काफी थे। इनमें से सबसे खास दृश्य देखने को मिला प्रधानमंत्री मोदी और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा विराट घोड़े को सम्मान देना। अब इस दौरान आपके मन में भी कई सवाल आए होंगे कि आखिर ये विराट अश्व कौन है जिन्हें प्रधानमंत्री मोदी ने जो उसका योगदान है उसे शुक्रिया अदा किया। तो चलिए आपको मिलाते हैं विराट घोड़े से। राष्ट्रपति के बेड़े के विशेष घोड़े विराट को प्रेसिडेंट्स बॉडीगार्ड के चार्ज के तौर पर भारतीय सेना ने विशेष सम्मान दिया है। विराट को अपनी योग्यता और सेवाओं के लिए chief of army staff commendation card से सम्मानित किया गया है। विराट ये सम्मान प्राप्त करने वाला राष्ट्रपति के अंगरक्षक बेड़े का पहला घोड़ा है। गणतंत्र दिवस परेड के मौके पर जब देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद राजपथ आते हैं तो आपने उस दौरान उनके अंगरक्षकों को शानदार कटकाठी के घोड़े पर सवार जरूर देखा होगा। ऐसे में आज हम आपको मिलाने जा रहे हैं विराट अश्व से। जी हाँ, हम आपको बताएंगे और आपको एक ऐसे ही घोड़े विराट की कहानी बताएंगे जिसे प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड के चार्जर के रूप में भारतीय सेना ने विशेष सम्मान दिया है। विराट को अपनी योग्यता और सेवाओं के लिए chief of army staff commendation card से सम्मानित किया गया है। जिस तरह पशु हमारे स्नेह और दुलार के हकदार हैं, उसी तरह अपने कर्तव्य पूरा करने और अनुशासन के लिए सम्मान के हकदार भी हैं। विराट नामक घोड़े ने इस बात को सही साबित किया है। जिस तरह महाराणा प्रताप को अपने घोड़े चेतक पर पूरा भरोसा था, जिस तरह रानी लक्ष्मीबाई अपने घोड़े पवन को विश्वास पात्र मानती थी, उसी तरह आज के युग में विराट नाम के इस घोड़े पर सबका भरोसा है। ये कोई आम घोड़ा नहीं बल्कि देश के राष्ट्रपति के अंगरक्षक परिवार में शामिल विराट घोड़ा है, जिसे प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड का चार्जर भी कहा जाता है। Virat remount training school Hempur से 2003 में राष्ट्रपति के अंगरक्षक परिवार में सम्मिलित हुआ था। ये एक होनोवेरियन नस्ल का घोड़ा है जो अपने नाम के अनुसार बहुत ही वरिष्ठ, अनुशासित और आकर्षक कदकाठी का है। शुरुआती दौर में विराट ने जंपिंग टीम का हिस्सा बनकर कई कीर्तिमान स्थापित किए थे। उसकी इन्हीं योग्यताओं और उम्दा गुणों से प्रभावित होकर उसे कमांडेड चार्जर चुना गया। अब तक ये सम्मान रेजिमेंट के गिने चुने घोड़ों को ही प्राप्त हुआ है। विराट चार्जर के रूप में राष्ट्रपति के साथ पिछले तेरह सालों से गणतंत्र दिवस की परेड बीटिंग द रिट्रीट सेरेमनी और अलग-अलग देशों के राष्ट्रीय अध्यक्षों के स्वागत समारोह में शामिल हुआ है। और आज अपनी इन्हीं सेवाओं और योग्यताओं की वजह से विराट को एक अलग पहचान और सम्मान मिला है।